किसान साथियों नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल Adarsh Agri Juction में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं धान की फसल में हमें zinc सल्फेट का प्रयोग कब करना चाहिए। साथ ही दोस्तों यह भी जानेंगे कि कितनी मात्रा में हमें zinc सल्फेट का प्रयोग करना चाहिए और zinc सल्फेट के डालने से हमें अपनी धान की फसल में क्या-क्या फ़ायदे मिलते हैं, उस पर भी हम इस वीडियो में बात करेंगे। दोस्तों अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर पास वाली बेल आइकन को भी दबाकर नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए, जिससे हमारी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास तुरंत ही पहुंच जाए। चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले किसान भाइयों हम बात करते हैं कि धान की फसल में हमें zinc सल्फेट का प्रयोग कब करना चाहिए। ज़्यादातर किसान भाई अपने हिसाब से जब मन होता है यूरिया के साथ मिलाकर zinc सल्फेट का प्रयोग कर देते हैं, लेकिन साथियों यह तरीका बिल्कुल भी सही नहीं है। zinc सल्फेट का प्रयोग किसान भाइयों हमें धान की रोपाई के 15 दिन से लेकर 25 दिन के मध्य में करना चाहिए। यह समय वैज्ञानिकों के द्वारा प्रशिक्षण करके निकाला हुआ समय है। किसान साथियों इस समय अगर आप zinc सल्फेट का प्रयोग करते हैं तो किसान साथियों निश्चित ही आपको उसका पूरा लाभ मिलेगा। अब बात करते हैं साथियों कि धान की फसल में zinc सल्फेट का प्रयोग कितनी मात्रा में करना चाहिए। किसान साथियों प्रमाणित zinc सल्फेट का प्रयोग हमें 5 किलोग्राम प्रति एकड़ इस्तेमाल करना चाहिए। यहाँ पे भी कुछ किसान भाई गलती कर देते हैं, वो ज़रूरत से ज़्यादा भी zinc सल्फेट का प्रयोग कर देते हैं, जो कि यह तरीका बिल्कुल भी सही नहीं है। इससे फसल में फ़ायदे से ज़्यादा नुकसान होता है। किसान भाइयों हम सबसे बढ़िया सवाल पर बात करने वाले हैं, dhan mai zinc sulphate का प्रयोग करने से फसल में क्या-क्या फ़ायदे मिलते हैं। zinc सल्फेट पौधे में कार्बोहाइड्रेट की पूर्ति करता है, एंजाइम को सक्रिय करने में मदद करता है, पौधे को रोगों से लड़ने की क्षमता को बढ़ाता है और भी कई प्रकार के फायदे हमें zinc सल्फेट से मिलते हैं। किसान भाइयों, किसान साथियों अपने दिमाग से फसल में किसी भी प्रकार की कोई भी चीज़ का इस्तेमाल ना करें, वैज्ञानिक तरीके से हर एक चीज़ का प्रयोग करें, जिससे हमें एक अच्छा उत्पादन फसल से देखने को मिले। तो आशा करता हूं किसान साथियों आपको हमारी इस जानकारी से संतुष्ट होंगे। तो मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।